हाय फ्रेंड्स, इस वीडियो के अंदर हम लोग कवर करेंगे जो अगला टी टेन का मैच आज खेला जाएगा N C O versus P R E के बीच में। इस वीडियो के अंदर दोस्तों मैं आपको दोनों ही टीमों के पूरी ज़बरदस्त इन्फॉर्मेशन शेयर करने वाला हूं बैटिंग ऑर्डर के साथ। दोस्तों कौन से प्लेयर आज आपको इस मैच के अंदर ओपन करते हुए दिखेंगे, कौन से प्लेयर फर्स्ट राउंड पे खेलेंगे, सारे प्लेयर्स का बैटिंग ऑर्डर के साथ दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कि कौन से बॉलर आपको इस मैच के अंदर कंप्लीट दो ओवर तक बॉलिंग करेंगे, starting over bowler, death over bowler, सारे इन्फॉर्मेशन मैं आपको इस वीडियो के अंदर शेयर करने वाला हूं। दोस्तों ये वीडियो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा, एक बार इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर वॉच करना पूरी इन्फॉर्मेशन के लिए। वीडियो को लाइक से स्टार्ट करना दोस्तों मोटिवेशन के लिए। फ्रेंड्स वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को एक बार सब्सक्राइब जरूर कर लें। इस वीडियो के नीचे आपको सब्सक्राइब का बटन मिल जाएगा दोस्तों, इस पर एक बार क्लिक कर दें। साथ ही साथ यहाँ पे जो बेल आइकन दिया हुआ है इस पर क्लिक करने के बाद आपको ऑल का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इसको भी एक बार सेलेक्ट जरूर कर लेना ताकि आने वाले टी टेन और टी ट्वेंटी मैचेस का वीडियो मैं जैसे ही अपलोड करूंगा आपके पास सीधे नोटिफिकेशन जाएगा और सारे मैचेस का जानकारी आपको इसी प्रकार मिल पाएगा। दोस्तों अगर आपको हमारा बताया गया स्टैट्स पसंद आता है, इस वीडियो से अगर आपको ज़रा भी हेल्प मिलता है तो एक बार इस वीडियो को लाइक करके हमें सपोर्ट ज़रूर करना और सबसे इंपॉर्टेंट है कि आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लें। दोस्तों यहाँ पे आपको एक एरो का बटन मिल जाएगा, अगर आपने यूट्यूब अपडेट दिया है तो फिर आपको इसी प्रकार मोर का ऑप्शन देखने को मिलेगा। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करते हैं आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप का लिंक शो हो जाएगा। इस ग्रुप में ज्वाइन करना जरूरी दोस्तों, क्योंकि आफ्टर टॉस आपको फाइनल टीम यहीं पे मिलता है अगर कोई भी चेंजेस होता है तो, इसलिए एक बार जरूर से जरूर ज्वाइन कर लेना। इस वीडियो के नीचे मैंने आपको लिंक शेयर कर दिया है दोस्तों डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जहाँ आप कमेंट करते हो पहला कमेंट पर लिंक आपको पिन कर दिया है, आप क्लिक करके ईजी ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए अब स्टैट्स की ओर आगे बढ़ेंगे दोस्तों। ये जो मैच है दोपहर दो बजे में पहला मुकाबला होगा और कॉलेज को उनको जफर ग्राउंड माउंटेन में ये मुकाबला, सारे के सारे मैचेस इसी ग्राउंड पे हो रहे हैं, इसी यहाँ पे दोस्तों N S C A T ten league का, ठीक है। बाकी यहाँ का पिच कंडीशन आपको पता है, सौ रन के आसपास, यहाँ पे अस्सी रन के आसपास एक एवरेज स्कोर देखने को आपको मिल जाएंगे। एन सी ओ के टीम ने अभी तक तीन मैचेस खेला है, पहला मुकाबला लॉस करा है, सेकंड मैच भी लॉस किया है और थर्ड मैच में भी लॉस करते हुए आए हैं। एक ही मैचेस यहाँ पे एन सी ओ के टीम जो है विन नहीं कर पाया है, ठीक है। चलिए वहीं अगर आप देखेंगे पी आर ई का टीम का रिकॉर्ड, तो पहला मुकाबला, पहला मैच पी आर ई के जो टीम है दोस्तों यहाँ पे लॉस करते हुए आए हैं। सेकंड मैच अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे भी पी आर ई की टीम लॉस करते हुए आए हैं। दो मैचेस खेला, दोनों के दोनों मैचेस यहाँ पे लॉस करते हुए आए अभी तक। चलिए अब बैटिंग ऑर्डर की ओर आगे बढ़ेंगे जो आपके सबसे ज़्यादा काम आएगा। मोहम्मद फिरोज बिन हसन का रिकॉर्ड देखोगे, ओपन करने के लिए आए थे पहले मैच के अंदर ग्यारह रन स्कोर करा है, एक ओवर का गेंदबाजी में कोई विकेट इनको मिला नहीं। फिर आठ नंबर पे खेलने के लिए आए थे, दो रन बनाया था। दो मैच के अंदर टोटल इन्होंने तेरह रन स्कोर करा है। इनके साथ अगर आप देखेंगे तो विश्ववरीन कुमार आपको यहाँ पे ओपन करते हुए दिखेंगे दोस्तों। और ये जो प्लेयर है ये भी दोस्तों विश्वरीन जो कि ओपन करने के लिए आ रहे थे पहले मैच के अंदर बीस रन स्कोर करा था, दो ओवर का गेंदबाजी में दो विकेट निकाले हैं। फिर बैटिंग और बॉलिंग दोनों से फ्लॉप रहा है। टोटल दो मैच के अंदर बीस रन बना के दो विकेट निकाला हुआ है। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए भी खिलाड़ी बहुत इंपॉर्टेंट है।
फैजल अबू हसैन फर्स्ट राउंड पे खेलेंगे, पहले मैच के अंदर सत्रह रन स्कोर करा है, कोई विकेट नहीं मिला, फिर दो रन, फिर एक रन, तीन मैच के अंदर टोटल बीस रन बनाया हुआ है। मोहम्मद फ़खरुल का रिकॉर्ड दोस्तों सेकेंड राउंड पे खेलते हुए ग्यारह रन स्कोर कराया दोस्तों। बाकी मोहम्मद फाउद बिन का रिकॉर्ड ये थर्ड राउंड पे खेलेंगे, पहले मैच के अंदर जीरो रन, कोई एक विकेट निकाला हुआ, फिर चार रन, फिर दस रन, टोटल तीन मैच के अंदर यहाँ पे दोस्तों दस रन बना के एक विकेट निकाला हुआ है। मोहम्मद इमरान बिन इनका रिकॉर्ड फोर्थ राउंड पे खेलते हुए पहले मैच के अंदर तीन रन, फिर यहाँ पे पाँच नंबर पे खेलते बाईस रन स्कोर कराए इन्होंने। बाकी मोहम्मद जोल का रिकॉर्ड पहले मैच के अंदर एक रन बनाए थे, कोई विकेट नहीं मिला, फिर यहाँ पे बैटिंग बॉलिंग से फ्लॉप, फिर यहाँ पे एक विकेट यहाँ पे निकाला हुआ है। मोहम्मद एहसान बिन दाऊद का रिकॉर्ड दोस्तों एक रन बनाया था, दूसरे मैच के अंदर फ्लॉप रहा था। अजमान अहमद ओपन करने के लिए आए थे, पहले मैच के अंदर बारह रन, दूसरे मैच के अंदर आठ रन स्कोर करा है। दो मैचेस खेला है, दोनों मैच के अंदर ये ओपन करने के लिए आए हैं। बाकी यहाँ पे अजवार अहमद का रिकॉर्ड फर्स्ट राउंड पे खेलते हुए पहले मैच के अंदर एक रन बना के एक विकेट निकाला, फिर दो रन बना के दो विकेट निकाला है। दो मैच के अंदर टोटल दो रन बना के तीन विकेट निकाल चुके हैं। बाकी निक का रिकॉर्ड दोस्तों पहले मैच के अंदर दस रन स्कोर करा है, कोई विकेट यहाँ पे नहीं निकाल पाए थे, फिर बत्तीस रन बना के दो विकेट निकाला है। दो मैच के अंदर टोटल फोर्टी टू रन बना के दो विकेट इन्होंने निकाला हुआ है। बाकी यहाँ पे मोहम्मद अलीफ को ड्रॉप करेंगे, इनका रिकॉर्ड उतना बढ़िया है नहीं। मोहम्मद यूसुफ दो मैचेस खेला है, दोनों मैच के अंदर ये फ्लॉप रहा है दोस्तों, अभी तक विकेट नहीं मिला। स्टार्टिंग ओवर पे देखेंगे दोस्तों मोहम्मद फाउद बिन जोहारी आपको स्टार्टिंग ओवर पे दोस्तों यहाँ पे बॉलिंग करते हुए दिखेंगे, और मोहम्मद मोहम्मद एशान बिन दाऊद ये आपको ये भी स्टार्टिंग ओवर पे बॉलिंग करते हुए दिखेंगे। लेकिन डेथ ओवर की बात करेंगे तो सेम आपको दोस्तों यहाँ पे जो है मोहम्मद मोहम्मद फाउद आपको स्टार्टिंग ओवर पे गेंदबाजी साथ साथ डेथ ओवर पे भी एक और बॉलिंग करते हुए दिख जाएंगे। लेकिन यहाँ पे अजमन अहमद ये भी आपको डेथ ओवर पे बॉलिंग करते हुए दिखेंगे। अब देखो बेंचेस में देखोगे दोस्तों यहाँ पे कुछ प्लेयर्स जो कि आप नाम देख सकते हो, ये सारे प्लेयर्स आज आपको बेंचेस में नजर आएंगे एनसीओ के टीम की तरफ से। लेकिन पीआरई का टीम का बैटिंग ऑर्डर एक बार देख लेते हैं। यहाँ पे दोस्तों अहमद आपको ओपन करते हुए दिखेंगे, जीरो रन स्कोर करा है, ओपन करने के लिए आए थे तो ये ओपन करते हैं। इनके साथ अगर आप देखेंगे यहाँ पे शफीक इब्राहिम आपको ओपन करते हुए दिखेंगे, नौ रन स्कोर कराया और एक विकेट निकाला हुआ है। एक ओवर का बॉलिंग किया था लेकिन कोई विकेट यहाँ पे निकाल नहीं पाए। लेकिन अच्छी बात यह दोस्तों कि ओपन करेंगे प्लस गेंदबाजी भी करते हुए दिखेंगे। अहमद अमन रोजी जो कि ओपन करने के लिए आए थे, आठ रन स्कोर करा है दोस्तों। बाकी याकूब का रिकॉर्ड ओपन करते हुए तेरह रन स्कोर करा है प्लस दो विकेट निकाला हुआ है। ओपन प्लस दो ओवर ये एक ही मैचेस खेला है लेकिन बहुत ही बढ़िया खेला है दोस्तों, बैटिंग बॉलिंग दोनों करते हुए नजर आए, ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। बाकी शफीक अजहर का रिकॉर्ड फर्स्ट राउंड पे खेलेंगे, पंद्रह रन स्कोर कराया, कोई विकेट यहाँ पे नहीं मिला है दोस्तों। मोहम्मद का रिकॉर्ड, इनका रिकॉर्ड दो कि सेकंड राउंड पे खेलने के लिए आए थे, दो रन बनाए थे, एक ओवर का गेंदबाजी में कोई विकेट यहाँ पे मिला नहीं है। वहीं अगर इकबाल का रिकॉर्ड देखेंगे दोस्तों, ये जो प्लेयर है ये पहले मैच के अंदर इन्होंने दस रन स्कोर करा है और यहाँ पे एक विकेट निकाले हैं दो ओवर का गेंदबाजी में दोस्तों। ये भी काफ़ी बढ़िया बॉलिंग करते हैं, तो इनको अपनी टीम के अंदर जरूर ट्राई करना, अच्छे बॉलर है और विकेट्स भी लास्ट मैच के अंदर निकाला है, ठीक है। बाकी आमिर को ड्रॉप करेंगे, ये हालांकि थर्ड डाउन पे खेलने के लिए आए थे दोस्तों, यहाँ पे तेरह रन स्कोर करा, कोई विकेट नहीं मिला। यहाँ पे यहाँ पे ये दो तीन प्लेयर है जो कि यहाँ पे रिकॉर्ड्स कुछ खास है नहीं, तो आप इनको ड्रॉप कर सकते हैं। बाकी ये पाँच नंबर पे खेलने के लिए आए थे, ग्यारह रन स्कोर कराए, एक ओवर का गेंदबाजी किए थे, कोई विकेट नहीं मिला।
और यहाँ पे सलमान बिन नवीन या यहाँ पे मलिक बिन परवीन ये परनीन, ये दो बार का बॉलिंग करा था और एक विकेट यहाँ पे निकाला और बाकी दोनों को ड्रॉप करना, दोनों उतना इंपॉर्टेंट प्लेयर है नहीं। स्टार्टिंग ओवर पे देखेंगे दोस्तों यहाँ पे मलिक बिन परवीन आपको यहाँ पे स्टार्टिंग ओवर पे गेंदबाजी करते हुए दिख जाएंगे, लेकिन यहाँ पे दोस्तों इनके साथ मोहम्मद मोहम्मद अजीम अजीम इकबाल यहाँ पे बिन अदनान, ये कुछ प्ले दो प्लेयर्स जो कि आज आपको यहाँ पे स्टार्टिंग ओवर पे गेंदबाजी करते हुए दिख जाएंगे। लेकिन डेथ ओवर में अगर आप देखेंगे दोस्तों तो यहाँ पे कैमिन बीन और यहाँ पे दोस्तों योजन यहाँ योजन याकब, ये दो प्लेयर्स जो कि आपको डेथ ओवर पे बॉलिंग करते हुए दिखेंगे। लेकिन बेंचेस में कुछ खिलाड़ी का नाम है आप देख सकते हो। बाकी सारे फोकस आपको बैटिंग ऑर्डर पे होना चाहिए, प्लेयर्स का प्लेइंग इलेवन पे होना चाहिए। लगभग आपको सेम बैटिंग ऑर्डर इस मैच के अंदर भी देखने को मिल जाएगा दोस्तों एनसी और पीआरई के टीम की तरफ से। तो इसमें से आपको जो भी बेटर लग रहा हो अकॉर्डिंग टू प्लेयर्स का बैटिंग ऑर्डर, प्लेयर्स का बैटिंग ऑर्डर के फॉर्म के अनुसार अपने प्लेयर्स को अपनी टीम के अंदर ले सकते हो दोस्तों। यहाँ पे सारे रिकॉर्ड्स आपके सामने हैं और यहाँ से अगर आप चाहें तो आप टीम बना सकते हैं। हालांकि मैंने आपके लिए एक डेमो टीम तैयार किया हुआ है, तो टीम एक बार आप देख लो, आपको और ज़्यादा हेल्प मिलेगा। शुरुआत करते हैं सबसे पहले विकेट कीपर से दोस्तों। एम इमरान बेस्ट रहेगा एनसीओ के टीम की तरफ से। ये खिलाड़ी बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा आपके लिए, तो इनको अपने टीम के अंदर जरूर से जरूर ट्राई करना है दोस्तों एनसीओ के टीम की तरफ से, ठीक है। अगर आप चाहें तो एम शफी को ले सकते हैं, हालांकि मैं यहाँ पे एम इमरान बिन को ही ट्राई करूंगा, ज़्यादा बेटर है। बैटिंग में तीन बैट्समैन को लिया, बी कुमार बेस्ट रहेगा, ए अहमद को मैंने लिया हुआ है दोस्तों, और यहाँ पे एस इब्राहिम, ये भी शानदार पिक रहने वाला पीआरई के टीम की तरफ से। तो ये तीन प्लेयर बैटिंग सेक्शन में दोस्तों आपके बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है। अगर आप चाहें तो आर राज को ट्राई कर सकते हो, हालांकि इनका रिकॉर्ड मुझे उतना बेहतर लगा नहीं है। ऑलराउंडर में दोस्तों मैंने चार ऑलराउंडर को लिया हुआ है, जिसमें से एनसीओ की टीम की तरफ से दो प्लेयर्स है और यहाँ पे एम नूर और यहाँ पे दोस्तों एम एम योजान को ट्राई करूंगा। ये दो प्लेयर्स पीआरई के टीम की तरफ से भी हाई इंपॉर्टेंट। ये चार ऑलराउंडर प्लेयर आपके टीम के अंदर होना सबसे बेस्ट है। बॉलिंग में दोस्तों मैंने तीन बॉलर को लिया हुआ है दोस्तों। यहाँ पे एम फोर्ट को ट्राई किया हुआ है, यहाँ पे अगर आप देखेंगे एम, यहाँ पे एम अजरील को लिया हुआ है दोस्तों, और यहाँ पे एम बिन एम बिन परनिन। ये जो तीन बॉलर है जो अपने स्पेल के कंप्लीट दो दो ओवर बॉलिंग कंप्लीट करेंगे, तो इनको जरूर ट्राई करना है। बाकी टीम प्रीव्यू मेरा आप देख सकते हैं दोस्तों, जिसमें से कैप्टनसी के लिए भी कुमार और यहाँ पे अहमद वाइस कैप्टनसी के लिए सबसे बेस्ट पिक रहेगा। तो अभी इस टीम को सेव कर लो दोस्तों और लाइनअप का वेट करना। अगर एक दो प्लेयर आफ्टर टॉस चेंज होता है तो आफ्टर टॉस में आपको फाइनल टीम टेलीग्राम ग्रुप में शेयर कर दूंगा। हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़े रहना। इस वीडियो के नीचे मैंने आपको लिंक शेयर कर दिया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, और जहां आप कमेंट करते हैं पहला कमेंट पर लिंक आपको पिन कर दिया है दोस्तों, आप क्लिक करके ईजी ज्वाइन कर सकते हो। Thanks thanks for watching.